आपके नसे में नहीं थे वो अपने होसो हवास में थे इतने सारी गाडिया वगरा आई थी और वो अपने महीला योग की जो सदस्या है ना वो ऐसे कह रही थी कि परदान के पती परदान के पती परदान के पती आप किस दिसा में आपको क्या पता है वो 15 सालों से जन परते न सबसे पहले तो मैं आपको यह बताना चाहूंगी कि राज्य महीलायोग की अध्यक्स या जो भी सदसिय हैं वो हमारे बीच यह बाड में रहे हैं उनको मैं कहना चाहूंगी कि आप खुद एक महीला हैं आप यहां किस हिसाब से आप इतना कॉंग्रेस प्रवत्ता की तरह आप एक भासन के रूप में जो आप सथकार सभी को दे रही हैं मैं उस बारे में आप से मैड़म यही पूछना चाहती हूं कि आप पहले निस्तप्स चांग सो कीजिए अभी तक आपकी कौंको देवी से कोई बात चीत नहीं हुए नहीं उनकी सुपुत्र से किसी से बात हुई ह मैं यह आपको एक छोटे से उद्धारण के मादियम से समझाना चाहूंगी जैसे अब अपने बच्चों को स्कूल बेजते हैं ना तो अपने बच्चे पड़े लिके होते हैं उनको बहुत सारी अक्टिविटीज आती हैं लेकिन जब वो स्कूल के अंदर स्कूल पालों के अंपड़े तो आप समझ सकते हो कि वो किस तरह से बयान दे रहे हैं उनके उपर बहुत प्रेशर हैं उनके गरवालों के उपर भी प्रेशर हैं क्यों न लगा यारोप वहां पर जो उस होटल में जो मामला हुआ था उसमें आप सभी देख सकते हैं अपने अपने अंगुल जी सदसिया उनके सामने इस तरह का मावल बना दे ताकि वो कुछ खास रिपोर्ट न दे पाएं उनके पुत्रा से मिलने से जश्ट पहले ही ये गटना हुई है अरोप प्रत्यारोप ऐसा है कि हमारे पी स्रीमान जी केलास चोधरी जी वो भी एक तरह से अपनी बात रख र बता दू अभी तक पुलिस प्रसासन कोई भी कारवाई नहीं है मेरे पती के साथ जादती हुई है उनके साथ धक्का मुकी हुई है आप उसमें अनुमान लगा सकते हो वीडियो देखकर रच करवाई जस्वाल थाने में लेकिन उस पर कारवाई एक परसंट नहीं है और प अन्दर सदसिया सब कह रहे हैं तो आप स्वतंत्र हो जाएए यहां पाटोदी सेत्र में आपका कहीं है कहीं भी कोई हमें दिख नहीं रहा है तो मेरा तो यहीं मानना है कि वह सदस्यों को विश्वास में लाने के लिए प्रधान वर्तमान परदान एक मीटिंग भी रख सक टेल को और सिवलाल जी जाट को सीयसार सब भी बात की लेकिन उनके उपर भी यह एक प्रसासन का प्रेसर है आप चाहे कुछ भी को हमारे वर्तमान है मेले हरीश चौधरी जी है वहां कई समय समय से मैं जब से परदान बनी हूँ तब से उनको राजनिती का जो असर है वो मेरे भी बिजएपी के सदसे हैं आप देख सकते हों हम भी बिजएपी व्याल है तो हम मेरे पती के साथ इतनी निर्मम घटना उसने की है तो हमारी जब कोई सुनवा ही नहीं है, तो वो विजेपी वाले सद्दासी कॉन से हुए जिसके उपर इतना पुलीस प्रसासन उसकी दिशा में काम करें जैसे कोई उनके ही हो आदमी, वो भी तो विजेपी के सद्दासी हैं। तो एक होटेल है ना बहुत बड़ा होटेल है जैसा कि आप इसी से तरह से आप भी यह जानते हो तो वहाँ उनका केमपस अलग था हमने जो रूम रे रखा था वह एक अलग चीज है और प्रसिंग सड़ का भी समय होता है वह रात को दस बजे की कटना है इस दिशा में आपको क्या पता है तो अपने बौकलाट नहीं होगी क्या सब्सक्राइब कि यह लोगत तंत्र में यह सबको अधिकार है वह स्वतंत्र गूप से मत दे और जिनको देना चाहे वह मत दे लेकिन इस पर कारिवाई होना बहुत जरूरनी हो यह मेरे पती पर जान को खत्र है उनके साथ बहुत ही निंदनिय गटना हुई है यह इसलिए राजनिती का विशह नहीं है यह अन्याई है बिल्कुल आप जो सरासर देख रहे हो वीडियो के माध्यन से आप चाहें किसी भी प्रकार से देखो राजस्थान में पुलीस मतलब एक तरह से इतना मतलब गिनोना काम कर रही है जो एक बहुत ही आम आदमी के लिए अगर सोचे तो बहुत और समिंदन सील गटना है